हम लोग सुख स्थान की बात कर रहे हैं, चतुर्थ स्थान की बात करते हैं। केंद्र का स्थान है ये हम सभी जानते हैं, ये दसम से सप्तम है ये भी जानते हैं, लाभ स्थान से ये छठा स्थान है ये भी जानते हैं, भाग्य का आठवां है ये भी जानते हैं। तो किसी भी भाव को इस तरह से भी समझने की जरूरत होती है, इसीलिए किसी भी भाव का महत्व कम नहीं होता। अब भाव के महत्व को तो हम लोग जान चुके हैं। अब यहाँ ग्रह क्या प्रभाव डालते हैं, आज गुरु के बारे में जानेंगे कि गुरु यदि चतुर्थ स्थान में स्थित हों तो चतुर्थ स्थान के परिणाम हमें किस तरह से प्राप्त होंगे। तो चतुर्थ स्थान से जो कुछ भी शुभ और अशुभ परिणाम हम प्राप्त करते हैं उसमें गुरु का क्या प्रभाव होगा। गुरु शुभ ग्रह है और केंद्र स्थान है तो हम इनको भी शुभ ही मानकर चलते हैं। तो शुभ ग्रह शुभ स्थानों से शुभ फल प्रदान करते हैं, सबसे पहले तो यही समझना है। अब शुभ फल कह देने मात्र से हम चतुर्थ के फल को कैसे समझेंगे? तो अब यहाँ हम शुभ ग्रह के लिए शुभ फल कह देंगे, अशुभ ग्रह के लिए अशुभ फल कह देंगे, तो फिर फल क्या मिलेगा? तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना है कि सिर्फ ये समझना है कि चतुर्थ स्थान से फल क्या-क्या प्राप्त होते हैं। यह हम जानते हैं, फिर भी पुनः दोहरा देते हैं कि घर का सुख है, भूमि भवन मकान का सुख है, बाग बगीचों का सुख है, वाहन का सुख है। तो इस चीज को समझते हुए अब गुरु के गुण और स्वरूप को जानते हैं कि गुरु सौम्य ग्रह है, शुभ ग्रह है, शुभ परिणाम देने के आतुर हैं, सुख आनंद के प्रदाता हैं, भूमि भवन मकान देने वाले ग्रह भी कहे गए हैं, धन के कारक ग्रह कहे गए हैं। तो इस तरह से हम लोग समझते हैं पति के कारक हैं, पुत्र के कारक हैं, तो परिणाम ये इन्हीं से देंगे। अर्थात पुत्र का सुख मिलेगा तो चतुर्थ स्थित है तो मिलेगा, पति का सुख मिलेगा तो चतुर्थ स्थित है तो मिलेगा। अर्थात यहाँ गुरु से संबंधित कारकत्वों की हानि नहीं होगी। जैसा हमने पीछे बताया था कि तीसरे स्थान में स्थित होने पर गुरु से संबंधित कारकत्वों की हानि होती है, लेकिन चतुर्थ शुभ स्थान है, यहाँ यदि गुरु स्थित है तो इनके कारकत्वों की हानि नहीं होगी। अब ये किसी भी राशि में स्थित हो शुभ परिणाम ही देने का प्रयास करेंगे, लेकिन अब परिणामों में अंतर आ सकता है। ये यदि बहुत बलवान है, अपने राशि के हैं और उच्च राशि के हैं, तो हम लोग कहते हैं कि योगप्रद फल करेंगे, अर्थात बहुत अच्छे परिणाम देंगे। यदि अन्य राशियों में हैं तो धीरे-धीरे परिणाम कम होता जाएगा।
तो अगर उच्च राशि के हैं, स्वराशि के हैं, धन की बात करें तो हम लोग कह सकते हैं कि पर्याप्त धन होगा। और वहीं यदि शनि के राशि के हो गए तो हम कहेंगे कि धन तो होगा लेकिन बहुत अधिक नहीं होगा, पर्याप्त नहीं होगा। तो इस तरह से हम समझते हैं। अब हम हमेशा चर्चा करते हैं कि जिस भी ग्रह की बात हो और जिस स्थान में भी स्थित रख के आप उसको देखना चाहें, उस समय इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि वो कालपुरुष के पत्रिका में किस स्थान के स्वामी हैं। अब यहाँ गुरु कालपुरुष की पत्रिका में भाग्य स्थान के स्वामी हैं, द्वादश स्थान के स्वामी हैं। तब यहाँ भाग्य और द्वादश, अब द्वादश को हम लोग दुख स्थान कहते हैं, लेकिन साहचर्य के नियम के अनुसार यहाँ गुरु को अच्छे परिणामों की ही बात करेंगे। तो यहाँ हम कहेंगे कि गुरु भाग्य का फल करेगा तो कैसा करेगा, तो शुभ स्थानों में आया है तो अच्छा करेगा। तो इसको भी समझना होगा। लेकिन अब हमारा व्यय होगा तो अब व्यय किस ओर हो जाएगा, तो व्यय मकान खरीदने की ओर हो सकता है, वाहन खरीदने की ओर हो सकता है, यहाँ आपका हाथ नहीं रुकेगा, अर्थात सार्थक व्यय होगा। क्योंकि हम व्यय की बात द्वादश से करते हैं, कालपुरुष में ये द्वादशनाथ हैं, तो व्यय तो कराएंगे यहाँ, लेकिन किस तरह का व्यय कराएंगे, तो सार्थक व्यय कराएंगे। अब शुभ ग्रह है तो शुभयुत हो तो और अच्छा, अशुभ के साथ युत हो तो अच्छा नहीं कहते। अब ये केंद्र और त्रिकोण के स्वामियों की बात हम यहाँ नहीं करेंगे, हम यहाँ नैसर्गिक मित्रता शत्रुता की बात जरूर कर लेते हैं, इसलिए हम कालपुरुष की बात कर लेते हैं, जो किसी भी पत्रिका में स्वतंत्र रूप से आप देख सकते हैं बिना लग्न राशि स्थित किए हुए। तो यहाँ पे गुरु के मित्र ग्रह सूर्य, मंगल, चंद्रमा। अब सूर्य मंगल अशुभ हैं और चंद्रमा को पक्षबली कहते हैं, शुभ भी हो सकते हैं। तो हम अगर ये मान लें कि चंद्रमा शुभ नहीं है तो इनके तीनों के तीनों मित्र शुभ नहीं हैं। इसके बावजूद हम कहते हैं कि वो गुरु के परिणाम का क्षय नहीं करते, क्योंकि उनके साथ उनकी नैसर्गिक मित्रता होती है। आगे कभी पंचधा मैत्री को भी समझेंगे, लेकिन अगर गुरु सूर्य एक साथ हो जाए तो पंचधा मैत्री में ये मित्र नहीं होते। अर्थात अगर आप समझना चाहें यहाँ तो ये न मित्र हैं न शत्रु हैं, सम हो गए, तो एक दूसरे के परिणाम को प्रभावित नहीं करेंगे, स्वतंत्र रूप से दोनों अपने परिणाम को देना पसंद करेंगे। तो इस तरह से भी समझना चाहिए।
अब यहाँ यदि चंद्रमा शुभ है तो गुरु के साथ युत है तो बहुत अच्छे परिणाम करेंगे, क्योंकि ये कारक ग्रह हैं। चंद्रमा चतुर्थ के कारक ग्रह हैं और सुख के कारक ग्रह गुरु हैं। तब दोनों कारक मिलकर के उस स्थान के लिए बहुत अच्छा करेंगे। हम कह सकते हैं कि हमारा घर होगा और गुरु चंद्रमा की युति है तो हमारे घर में आध्यात्मिक वातावरण भी होगा, ऐसा भी कहते हैं। कभी-कभी घर बहुत अच्छे होते हैं लेकिन वहाँ आध्यात्मिक वातावरण नहीं होता। लेकिन अगर गुरु और चंद्रमा स्थित है, एक साथ हैं, तो हमारे घर में आध्यात्मिक माहौल भी होगा। उस घर में रहने वाले लोग धर्म कर्म से जुड़े रहेंगे। तो इस तरह से भी समझना चाहिए। अब आगे कहते हैं कि गुरु यदि शुक्र के साथ युत हो जाए तो हम यहाँ कहते हैं कि शुक्र कामनाओं का कारक है। एक शब्दों से ही शुक्र को बहुत अच्छी तरह से आप समझ सकते हैं। तो कामनाएं आपकी सोएंगी नहीं, आप रोज कार्य करते रहेंगे और अच्छे घर खरीदने के बाद और अच्छे की कल्पना करेंगे, अच्छा वाहन खरीद लेंगे और अच्छे वाहन खरीदने की कल्पना करेंगे, और आपका जीवन में ये पूरा भी होता रहेगा, क्योंकि यहाँ शुक्र शुभ है। लेकिन शनि के साथ युत हो जाए तो यहाँ परिणामों का ह्रास होगा, यहाँ परिणाम कमजोर होंगे। गुरु के स्थित होने से ऐसा नहीं कहेंगे कि सुख नहीं मिलेगा, घर नहीं मिलेगा, वाहन नहीं मिलेगा, माता परेशान रहेंगी, ऐसा नहीं कहेंगे। लेकिन शनि के साथ युद्ध हो जाने से इन परिणामों में कमी आ जाएगी। इस तरह से हम लोग समझते हैं कि चतुर्थ स्थान में कोई ग्रह स्थित हो तो उसके परिणाम किस तरह से प्राप्त होंगे। आज हम लोगों ने चतुर्थ स्थान में गुरु की स्थिति को समझा।